हेलो दोस्तों, welcome back to in this video. आज इस वीडियोस के थ्रू मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशंस को कैसे यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आप लोग को तहे दिल से शुक्रिया करना चाहूँगा कि आपने AALPHA GLOBAL INSTITUTE पे अपना विश्वास जताया एंड हमारे कोर्सेस में इनरोल किया कराया, उसके लिए मैं आप लोग को तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आप अल्फ़ा के मोबाइल एप्लीकेशन का यूज़ करके किस तरीके से अपने tally GST and spoken English की training को और पावरफुल तरीके से और इजी तरीके से कैसे सीख सकते हैं। तो चलिए स्क्रीन पे देखते हैं कि किस तरीके से आप मोबाइल एप्लीकेशंस का आप हमारे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से प्ले स्टोर ओपन करना है। मैंने प्ले स्टोर पे क्लिक किया। उसके बाद आपको यहाँ टाइप करना है AALPHA GLOBAL INSTITUTE। AALPHA GLOBAL INSTITUTE मैंने टाइप किया यहाँ पे। फिर आपको AALPHA GLOBAL INSTITUTE का फोर्थ नंबर पे आपको मोबाइल एप्लीकेशन दिख रहा है, आप इसको क्लिक करेंगे एंड इंस्टॉल करेंगे। Now the AALPHA GLOBAL INSTITUTES का ऐप डाउनलोड हो रहा है, इंस्टॉल हो रहा है। आफ्टर इंस्टॉलेशन आपको इसको ओपन करना है। जैसे नॉर्मली आप कोई भी मोबाइल एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, सेम उसी तरीके से आपको ये हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। आपको इसको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे, आपसे यहाँ पे यूज़र नेम पूछेगा, लॉगिन में यूज़र नेम एंड पासवर्ड। तो यूज़र नेम में नॉर्मली आपको अपने मोबाइल नंबर्स डालने हैं। मैं यहाँ मोबाइल नंबर अपना पुट कर रहा हूँ, seven nine seven four three seven eight three four nine, right. And password में आपको हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से पासवर्ड मिलेगा। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं, इनरोलमेंट कराते हैं हमारे कोर्सेस में, आपको यहाँ से एक पासवर्ड प्रोवाइड किया जाएगा। इस पासवर्ड को आपको पुट करना है। तो मैं पासवर्ड पुट कर देता हूँ। हमने यहाँ पासवर्ड टाइप कर दिया है। अब हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। नाउ यू सी कि जैसे ही हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे, अ, बॉटम पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे, home, study, life, test and profile. आपको स्टडी सेकेंड ऑप्शन स्टडी पे क्लिक करना है। मैंने स्टडी पे क्लिक किया एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो आ-, यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज का लिस्ट दिख रहा है, बट आपके मोबाइल में वो कोर्सेज दिखेंगे जिस कोर्सेज में आपने इनरोल कराया है। तो मैं यहाँ पे video tally GST classroom training पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं numbers of videos and numbers of notes आपको दिख रहे हैं। That is the 89 videos and notes is the 90।
उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ tallyerp9, फिर basic law of GST return and GST accounting and tallyprime। तो आपको tallyprime पे क्लिक करना है tallyprime, अ, training के लिए, एंड जीएसटी के training के लिए आपको जीएसटी लॉ वाले फोल्डर्स पे क्लिक करना है। तो मैं tallyprime पे क्लिक करूंगा आपको, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पीडीएफ आपको डेज वाइज पीडीएफ देखने को मिलेगा, डे 15, डे 16, डे 17, डे 18, लाइक दिस। एंड नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको ये वीडियोस देखने को मिलेंगे, राइट, जो कि सिक्वेंस में आपके रहेंगे, डे 55, डे 56, डे 57, डे 59, राइट, डे 53। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे गाइस, ये वीडियोस प्ले होना चालू हो जाएगा, राइट, वीडियो प्ले होना चालू हो जाएगा। इस तरीके से ये वीडियो प्ले होना चालू हो जाएगा, राइट। और आप वीडियो के हेल्प से आप क्या कर सकते हो, अपने क्लासेस को रिवीजन कर सकते हो एंड अपने कोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हो, training प्रोवाइड, training आप ले सकते हो, राइट। एंड पीडीएफ को आप व्यू भी कर सकते हैं एंड डाउनलोड कर सकते हैं। आपको अगर पीडीएफ भी देखना है तो डे 53, डे 53 सेम आपको नोट्स देखने हैं। डे 53 में आप इस नोट्स को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, राइट। आप इस नोट्स को इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करके, अ, अ, रीड कर सकते हैं एंड डाउनलोड कर सकते हैं।
तो देखा दोस्तों किस तरीके से आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही ईजिली तरीके से tally GST और spokenenglish के कोर्सेज को आप कंप्लीट कर सकते हैं। आप चाहे ऑनलाइन स्टूडेंट हो तो आप हमारे एप्लीकेशन का यूज़ करके इस कोर्सेज को बहुत ईजिली तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं, या तो फिर आप ऑफलाइन स्टूडेंट हैं तो भी आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने कोर्सेज को बार-बार रिवीजन कर सकते हैं और, और अच्छे तरीके से, पावरफुल तरीके से इस कोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हैं। सो गाइज, आपने देखा कि किस तरीके से सारे लेक्चर्स डेज वाइज रिकॉर्डेड हैं, जिसको आप कभी भी किसी भी टाइम देख सकते हैं। मीन्स कि समय आपका रहेगा, जगह आपका रहेगा और नॉलेज जो रहेगा वो हमारा रहेगा। आप इस नॉलेज का यूज़ करिए और अपनी training को सफलतापूर्वक कंप्लीट करिए और अपने करियर को और बेहतर बनाइए। So guys, wish you all the best.